Perl Program में Including Files और Modules पर स्पोकन टोटोरियल में आपका स्वागत है। इस टोटोरियल में हम Perl Programming में निम्न मेथ़ड्स प्रियोग करना सीखेंगे Do, Use और Require। इस टोटोरियल के लिए मैं आप्योग कर रही हूँ Ubuntu Linux 12.04 Operating System, Perl 5.14.2 और G-Added Text Editor। आप अपनी पसंद का कोई भी Text Editor उपयोग कर सकते हैं। इस टोटोरियल के अनुसरण के लिए आपको Perl Programming की कारेकारी जानकारी होनी चाहिए। यदि नहीं तो सम्मादेद Perl Spoken Tutorials के लिए Spoken Tutorial वेबसाइट पर जाएं। Do Method ये वर्तमान Script File में अन्य फाइल से Source Code को सम्मिलित करने के सरल तरीके हैं। अब समझते हैं कि Do Method को कैसे प्रयोग करते हैं। अपने Text Editor में नई फाइल खोलें और इसे DateTime.pl नाम दें। DateTime.pl फाइल में स्क्रीन पर पदरशित की तरहां निमन Code टाइप करें। यहां से आगे टर्मिनल पर प्रतेक कमांड के बाद Enter की दबाना याद रखें। अब कोड समझते हैं। वर्तमान Date और Time डॉलर DateString वेरेबल में संचित किया जाता है। यहां मेरे पास MSG Thanks नामक एक फंक्शन है जो एक Thank You मेसेज रिटरन करता है। फाइल को सेव करने के लिए Ctrl S दबाएं। आगे एक आने पाल प्रोग्राम देखते हैं जो इस फाइल DateTime.pl को उप्योग करेगा। अपने Text Editor में एक नई फाइल खोलें और इसे Main.pl नाम दें। Main.pl फाइल में स्क्रीन पर प्रदर्शित की तरह नेमन कोड थाइप करें। अब मैं कोड समझाती हूँ। यहां पहली लाइन Welcome Message प्रिंट करती है। डू मेथड उस फाइल के नाम के साथ कॉल होता है। जहां से हम कोड प्रियोग करना चाहते हैं। वर्तमान Date और Time, DateTime.pl फाइल के $DateString variable में संजित किया जाता है। और अंत में हम MSG Thanks function को उसी फाइल से कॉल करते हैं। अब फाइल को सेव करने के लिए Ctrl S दबाएं। अब प्रोग्राम को निश्पादित करते हैं। टर्मिनल पर वापस जाएं। और टाइप करें Perl Main.pl और Enter दबाएं। टर्मिनल पर Output को देखें। आगे हम सीखेंगे कि Perl Program में Required Method और Use Method को कैसे उप्योग करते हैं। ये Method तब उप्योग होते हैं जब हमारे पास Subroutines का संग्रह होता है, जो Multiple Perl Programs में उप्योग किये जा सकते हैं। Use Method केवल Modules के लिए उप्योग किया जाता है। यह Compilation के समय सत्यापित होता है। File Extension देने की कोई जरूरत नहीं है। Require Method, Perl Programs और Modules दोनों के लिए उप्योग किया जाता है। यह Run Time के समय सत्यापित होता है। File Extension देने की जरूरत है। Use Method का Syntex है Use Module Name Semicolon Perl Modules वो Files हैं जो .pm Extension से समाप्त होती है। Code की पुनरूर्पयोगिता Modules से कार्यानवित की जाती है। अन्य भाषाओं में यह Libraries के समान होती है। अब मैं Perl Code में Module को सम्मिलित करने के लिए Use Method के साथ सराल प्रोग्राम दिखाऊंगी। अपने Text Editor में एक नई फाइल खोलें और इसे Sum.pm नाम दें। Sum.pm फाइल में स्क्रीन पर प्रदाशित की तरह कोड टाइप करें। यहां मेरे पास एक सराल प्रोग्राम है जो दिये गए नंबर्स के सेट के जोड की गणना करेगा। फाइल को सेव करने के लिए Ctrl-S दबाएं। हम एक अन्य पर्ल स्क्रीप लिखेंगे जहां हम यह Sum.pm फाइल प्रयोग करेंगे। अब मैं सैंपल प्रोग्राम एप.pl खोलती हूँ जो मैंने पहले ही सेव कर लिया है। एप.pl फाइल में स्क्रीन परपदर्शित की तरहां निम्न कोड टाइप करें। अब मैं कोड समझाती हूँ। पहली लाइन मोडियूल नाम के साथ यूज मेथर्ड दिखाती है। हमारी स्थती में मोडियूल का नाम Sum है। हम sum.pm फाइल में total function पर input parameters की तरहां 1,7,5,4,9 पास कर रहे हैं। दोबारा अगली लाइन में हम उसी function पर 1 से 10 तक input parameters पास कर रहे हैं। अब फाइल को सेव करने के लिए Ctrl S दबाएं। आप प्रोग्राम को निश्पादित करें। टर्मिनल पर वापस जाएं और टाइप करें परल app.pl और एंटर दबाएं। टर्मिनल पर पदर्शित आउटपूट को देखें। अब यूज मेथ़ड में कुछ अधिक विकल्प देखते हैं। टेक्स एडिटर में sum.pm पर वापस जाएं। Source Code की शुवात में निमन लाइन्स जोड़ें। UseStrict. useWarnings . UseStrict और useWarnings compiler flags होते हैं, जो परल को ज्यादा कड़े तरीके जे ब्यवार करने के लिए निर्देश देते हैं। ये समाने प्रोग्रामिंग गलतियों को रोकने के लिए प्रयोग होते हैं। यूज स्ट्रिक्ट प्रोग्राम में उप्योग हुए सारे वेरिबल्स को गोशित करने के लिए यूजर को मजबूर करता है। यदि errors होती हैं, तो use strict निश्पादन को निश्पल करेगा, use warnings केवल चितावनिया देगा, लेकिन निश्पादन जारी रखेगा. मानिए कि हम variable $sum को my की तरह गोशित करना भूल गए. अब देखते हैं कि समान प्रोग्राम कैसे निश्पादित होता है. फाइल को सेव करने के लिए Ctrl-S दबाएं, टर्मिनल पर जाएं और टाइप करें perl-app.pl हम देख सकते हैं कि परेणाम के निश्पादन के बिना ही प्रोग्राम निश्पल हो जाता है. टर्मिनल पर प्रदर्शित लाइनों का पहला set, use strict द्वारा उत्पन error messages हैं, आखिरी दो abort messages हैं, अता इस पकार use method विकल्प कारे करता है. आगे अब हम एक perl program देखते हैं जहां हम require method प्रेयोग करते हैं. अब मैं एक sample program common functions.pl खोलती हूँ, जो मैंने पहले ही save कर लिया है. आपके common functions.pl फाइल में screen पर प्रदर्शित की तरह नेमन कोड टाइप करें, आप कोड समझते हैं, यहां हम सामानने तहां प्रेयोग हुए functions का संग रह देख सकते हैं. पहला function square नमबर का वर्ग रिटन करता है, दूसरा function square अंडर्सकोर रूट दिये हुए नमबर का वर्ग मूल रिटन करता है, अगला function random अंडर्सकोर नमबर एक रैंडम नमबर उत्पन करता है, आखिरी function random अंडर्सकोर रेंज नमबर की लोवर रेंज और अपर रेंज के बी एक random number उत्पन करता है, ध्यान दें कि हमें file के अंत में एक semicolon की जरूरत है, यह इसलिए है क्योंकि perl को एक true value return करने के लिए file में आकरी expression की जरूरत है, file को save करने के लिए ctrl s दबाएं, आगे हम एक perl program लिखेंगे जिसमें हम require method प्रयोग करके इन subroutines को call करेंगे, अब मैं वो sample program callprogram.pl खोलती हूँ, जो मैंने पहले ही save किया है, अपनी file में screen पर प्रदर्शित name code टाइप करें, अब मैं code समझाती हूँ, require perl code रखने वाली common functions.pl फाइल पड़ता है, और इसे compile करता है, यह program user को चार विकल्प देता है, user को एक बार में एक विकल्प ही चुनना है, एक नंबर का वर्ग ग्याद करने के लिए है, दो नंबर के वर्ग मूल के लिए है, तीन दी गई range में random संख्या के लिए है, चार प्रोग्राम को चोड़ने के लिए है, अगर विकल्प एक टाइप किया जाता है, तो यह user से एक नंबर प्रविष्ट करने को कहेगा, वैल्यू डॉलर नंबर में संख्यत होती है, वैल्यू common functions.pl फाइल में square फंक्शन पर पास की जाती है, फंक्शन नंबर के वर्ग को रिटान करता है, प्रिंट स्टेट्मेंट आउट्पुट की तरह नंबर के वर्ग को प्रिंट करता है, अगर विकल्प दो टाइप किया जाता है, तो दी गई रेंज में आउट्पुट की तरह एक रैंडम नंबर दिखता है, अन्य था यदि विकल्प चार होता है, तो प्रोग्राम एक्जित हो जाता है, अगर उल्लिकित के अलावा कोई और विकल्प दिय जाता है, तो प्रिंट स्टेट्मेंट दिखाता है, प्रोग्राम में हमने common functions.pl से चार में से केवज तीन functions कॉल किये हैं, फाइल को सेव करने के लिए Ctrl-S दबाएं, प्रोग्राम को निश्पादित करें, टर्मिनल पर वापस जाएं और टाइप करें, परल callprogram.pl, आउट्पुट देखें, मैं एक बार फिर अलग विकल्प के सा प्रोग्राम को निश्पादित करूंगी, टाइप करें, परल callprogram.pl, अब विकल्प में प्रविष्ट करें, 3, lower range में प्रविष्ट करें, 50, upper range में प्रविष्ट करें, 99, हम देख सकते हैं कि numbers की दी गई range में random number उत्पन होता है, अपने आप अन्ने विकल्पों का प्रयास कर यह हमें इस टूटोरियल के अंत में लाता है, इसे सारण शित करते हैं, इस टूटोरियल में हमने परल प्रोग्रामिंग में निमन मेथर्स का उप्योग सीखा, do, use, require, note, require module की जगा, use module की सला दी जाती है, क्योंकि यह compile के समय, module की उपलबदता को निधारित करता है, यहां आपके लिए एक नियतकार है, एक बल प्रोग्राम, reminder.pl लिखें, जहां आप प्रतिभागियों को एक पत्र लिखेंगे, user को to और from नाम को प्रविष्ट करने के लिए कहें, use method प्रयोग करके letter.pm से सब रूटिन्स को call करें, letter.pm, फाइल में नीचे वाले functions लिखें, letter, date, function प्रतिभागियों के नाम रिटर्न करता है, from function भेजने वाले का नाम रिटर्न करता है, letter, msg, function, पत्र की विशेवस्थूओं को रिटर्न करता है, thanks, msg, function, thanks और regards रिटर्न करता है, output यहां प्रदर्शित की तरह दिखना चाहिए. नेमने लिंक पर उपलब दे वीडियो, spoken tutorial project को सारा इंशित करता है, क्रपया इसे डाउनलोड करें और देखें, spoken tutorial project टीम, spoken tutorials को व्योग करके कारेशालाईं चलाती है, और online test पास करने वालों को प्रमाण पत्र देते हैं, अधिक जानकारी के लिए क्रपया हां में लिखें, spoken tutorial project भारत सरकार के MHRD के NME ICT द्वारा ने दिबद है, इस मिशन पर अधिक जानकारी इस लिंक पर उपलब्द है, IIT Bombay से मैं शुर्तियार आपसे विदा लेती हूँ, हमसे जुरने के लिए धन्यवाद